नमस्कार दोस्तों, आइए देखते हैं कि कल यानी कि ट्यूस फ्राइडे 11 मार्च को मार्केट कैसे कामकाज कर सकती है। लेकिन उससे पहले disclaimer, video education learning purpose के लिए मेरी तरफ से कोई बाय सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। कुछ भी खरीदने बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की मदद ले लीजिएगा, क्योंकि आपको होने वाले प्रॉफिट लॉस के लिए मैं, मेरा चैनल किसी भी तरह से जिम्मेवार नहीं है। और मैं Sushant Bakshi एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel marketswithSB में, जहां हम Indian Stock Market की एनालिसिस करते हैं, स्पेशली कॉल और पुट। दोस्तों, जैसा कल एक वीडियो बनाते हुए प्रेडिक्शन भी किया था, आज दोनों तरफ के मूव देखने को मिलेंगे। लाइव मार्केट में यूट्यूब जो मेरा Telegram चैनल है वहाँ पे भी मैंने लिखा था कि सेकंड हाफ इंटरेस्टिंग होगा। इंटरेस्टिंग इसी तरह से था कि जितनी बढ़त मार्केट बनाएगी वो सारी गवाएगी, और आपने देखा वो हुआ भी। और मॉर्निंग में कॉल्स, आफ्टरनून में पुट। आज बड़े प्लेयर्स ने जम के पैसा बनाया, और आप में से कितनों ने बनाया मुझे पता नहीं, लेकिन कल एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा मैं जो आपको आगे की कुछ मार्केट की दिशा दशा देखने में तय करेगा कि मार्केट जा कहाँ सकती है यहाँ से। आ, लेकिन उससे पहले आप वीडियो देख रहे हैं तो थोड़ा सा पार्टिसिपेशन कीजिए यूट्यूब मेरे Telegram चैनल पे या वीडियो के कमेंट में ये बताइए कि असल में बीजेपी ने इस इलेक्शन में जो अभी पांच स्टेटों के इलेक्शन हुए हैं क्या खोया, क्या पाया और कितनी स्टेटों में इलेक्शन जीती है। जी हाँ, कितनी स्टेटों में इलेक्शन जीती है ये जरूर एक बार कमेंट करके बता दीजिए। अब डाटा कल के लिए रिटेलर मिक्स व्यू लेके गया है, एफआईआई मिक्स व्यू लेके गया है, प्रॉस भी मिक्स व्यू लेके गया है, डीआई भी mix view, DI bullish view लेके गया है। नेट नेट बेसिस पे रिटेलर 66,000 कंट्रैक्ट है, नंबर अभी भी बढ़ा, लेकिन एफआईआई और डीआईआई ने आज कुछ लॉन्ग भी ऐड किए हैं, कुछ शॉर्ट क्लोज किए हैं, और इन्होंने भी कुछ शॉर्ट क्लोज किए हैं और आ, कुछ लॉन्ग क्लोज किए हैं और कुछ शॉर्ट भी क्लोज किए हैं। छब्बीस हज़ार कंट्रैक्ट डीआईआई के ने के पास है अभी, जो बेचे हुए हैं उन्होंने thirty five thousand contract FII के पास है। और इंटरेस्टिंग आप यहाँ पे देखोगे दोस्तों, मैंने एक बार पहले भी समझाने की कोशिश की थी, आज भी आपको एक बात बता देता हूँ। अगर मेरे अभी दोस्त जो फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं इससे कुछ लर्न भी कर सकते हैं। जब भी बड़ा गैप अप होता है, ये मैंने ये फिगर कल आपको स्पेशली पॉइंट आउट करके भी बताई थी, जब भी बड़ा गैप अप होता है पाँच सात सौ हजार पॉइंट का, तो आप समझिए सेकंड हाफ में उतना ही स्टीप फॉल आएगा। रीजन, प्रास जबरदस्त राइटर्स हैं और प्रास कभी भी कोशिश करते हैं मार्केट में नुकसान नहीं लेना। बड़े गैप अप में ये क्या करते हैं, एक बार के लिए आपको पुट सप्लाई करेंगे, उसके बाद जब आप थक जाओगे उनको वापस उनकी पुट दे दोगे जो आपसे आपने उनसे महंगे रेट में ली होती है। उसके बाद ये क्या करते हैं, वापस खींचते हैं और मार्केट को नीचे फेंक देते हैं जब आप काल में घुसते हो। और रिटेलर आप देखो वीकली एक्सपायरी तेरह दूने छब्बीस लाख कंट्रैक्ट, सत्ताईस छब्बीस लाख के लगभग काल में खेला है और बाईस तेईस लाख कंट्रैक्ट जो है पुट में खेला है। तो और बड़े ये प्रास ने भी वही काम किया है। ये बात आपको समझनी चाहिए, दो लाख ढाई लाख जब कंट्रैक्ट इनके पास होता है, आप कभी भी ये नोट कर लेना, फ्यूचर में भी कभी आपके पास ऐसा मौका है बड़े इवेंट से पहले अगर उन्होंने ऐसी राइटिंग की है तो अगले दिन एक्सपायरी हो तो वो दोनों तरफ के मूव दिखाती है। यही एक फिगर था जो मुझे कॉन्फिडेंस दे रहा था, दोनों तरफ का मूव आएगा और आप देखिए दोनों तरफ का मूव मार्केट में आया, क्योंकि ये लॉस नहीं लेते। और आप देखिए कितनी खूबसूरती से इन्होंने नौ नौ सौ रुपये की जो काल थी, जो सुबह नौ नौ सौ आठ आठ सौ रुपये पे थी जिसपे रिटेलर ट्रेड कर रहा होगा बुलिश व्यू बना के, उनको अल्टीमेटली जीरो कर दिया पूरे के पूरे। और जो पुट सस्ती जो दिन भर ये उठाते रहे उस पुट को बाद में कैसे इन्होंने हीरो, हीरो किया, तो ये इनकी खूबसूरती है, इसी तरह से ये काम करते हैं। और एफ आई आई मॉर्निंग में मैंने इंडिकेट भी किया था बच के रहना बच के रहना, जो Telegram चैनल है उसका रीज़न ये था कि काल में अनवाइंडिंग चल रही थी और ज़बरदस्त चल रही थी। इसका मतलब जब मॉर्निंग में मार्केट ऊपर खुली तो ये काल जो रिटेलर ने कल इनको दी थी आज ये वापस उनसे जो है वो ले रहे थे, उनको बेच रहे। तो आप देखिए 147, 173, 125, इसका मतलब आज इन्होंने मेजर चंक जो है वो काल में बेचा है और पुट भी बेच के गए हैं, मतलब तेजी की थोड़ी सी पोजीशन ये आ, खेल के गए हैं। और पुट साइड में two lakh eighty one thousand contract retailer फिर से राइट करके गया, तेजी की पोजीशन बना के गया, यहाँ पे थोड़ी सी काल बेच दी है फोर्टी सेवन थाउजेंड कंट्रैक्ट। और रिटेल प्रॉस भी तेरह हज़ार कंट्रैक्ट बेच के गया और F I I two lakh thirty nine thousand contract इनके पास है। मतलब जो गिरावट आई इस पर इनको जहाँ पे समझ आया इन्होंने वहाँ से अपनी पोजीशन थोड़ी हल्की करने में समझदारी दिखाई। और fifty four thousand contract D I I के पास हैं। और मुझे आज तक वैसे डी I I का समझ नहीं आया, ये बाद में मंथ पे ये जैसे इनकी ये फिगर रहता है यहाँ पे काल में, ये पुट में भी यहाँ पे जब गिरती है तब भी ये प्रॉफिट नहीं करते, जब चढ़ती है तब भी नहीं करते। आ, अब retailer ten lakh eighty seven thousand contract इनके पास स्टॉक फ्यूचर में है, सोलह लाख चौदह हज़ार, थोड़ा सा नंबर यहाँ पे आज F I I D I I ने भी कवर किया, सोलह लाख चौदह हज़ार, three lakh eighty five thousand contract F I I के पास है। आप देखिए कुछ लॉन्ग क्लोज किए हैं, कुछ शॉर्ट भी क्लोज किए हैं और one lakh forty one thousand pros के पास कंट्रैक्ट हैं लॉन्ग साइड पे, इन्होंने नंबर यहाँ पे कम किया है। मतलब ये देख रहे हैं कि जो अभी निकलता है वो निकाल लो और न्यूट्रल होके बैठ जाओ। और यहाँ से आपको समझना चाहिए, ये कल मैंने पॉइंट आउट किया था कि ये दिखाने के लिए नहीं रखे हुए, और आप देखिए पूरे का पूरा इन्होंने इंडेक्स ये बेचा है मार्केट को नीचे लाने के लिए।
अब हज़ार हज़ार रुपए की अगर राइटिंग की होगी और ऐसे मार्केट को पैसे देने लगे फिर तो ये हो गया। अगले दिन अगर इनकी दो हज़ार ढाई हज़ार रुपये का लॉस लेना हो तो इन्होंने दबा के ये बेचा। जो आपने स्टीप फॉल देखा, आप देखिए पूरे के पूरे खाली हो गए। इवन इनको कुछ और भी बेचना पड़ा अपनी पोजीशन बताने बचाने के लिए। तो चार हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस कंट्रैक्ट इन्होंने फालतू बेचे। आप देखिए दस हज़ार कंट्रैक्ट लॉन्ग क्लोज किए, कुछ शॉर्ट भी सामने से ऐड किए हैं। अब चलते हैं बाकी पैरामीटर्स के ऊपर, और बाकी पैरामीटर्स भी कुछ अच्छे नहीं हैं। यूएस मार्केट हल्की सी नीचे कामकाज करी है। एफआईआई ने आज भी हल्के कैश में बेचा, लेकिन आज थोड़ा माल कम बेचा है। One thousand nine hundred eighty one crore का नाइन फोर्टी फाइव करोड़ की बाइंग डी I I ने भी की है। और यूएस मार्केट नीचे, रीज़न सिंपल, वही यूक्रेन वापस आ गया और साथ में इन्फ्लेशन का नंबर भी शायद बढ़ के आया, देख रहा था मैं अभी डाटा। और यही बात थी इन्फ्लेशन का अभी जब तक मसला सॉल्व नहीं होता और यूक्रेन का नहीं होता, आज जो वार्ता थी वो भी फेल हो गई। एस जी एक्स निफ्टी तकरीबन 150 पॉइंट नीचे चल रही है, यूरोपियन मार्केट भी नीचे है अच्छी खासी, जो कल चौदह हज़ार पे थी, आज तेरह हज़ार पाँच सौ, तेरह हज़ार तीन सौ पैंतीस, मतलब छः सात सौ पॉइंट की आज भी इन्होंने गिरावट दिखाई है। अब निफ्टी की क्लोजिंग हुई है सोलह हज़ार छः सौ के आसपास। सिंपल सोलह छः सौ पे ये पुट बेची है, सोलह पाँच सौ पे भी रिटेलर पुट बेच के गया, तो सोलह पाँच सौ सपोर्ट बनेगी, इसके बाद कोई मीनिंगफुल नहीं है। सोलह पाँच सौ पे वन सोलह हज़ार कंट्रैक्ट कॉल में है और ये पुट में है, तो मेरे को ये क्योंकि रिटेलर बेच के गया, ये मीनिंगफुल सपोर्ट नहीं लग रही। और अगर ये नीचे जाती है तो ये थोड़ा थोड़ा प्रेशर आएगा, डाटा अभी कम है, तो सोलह हज़ार तीन सौ पे थोड़ी सी सपोर्ट जो है मार्केट लेने की कोशिश करेगी। अगर ये गैप अप गैप डाउन हो जाती है सोलह हज़ार चार सौ के आसपास, तो मैं यहाँ पे नहीं खरीदने की कोशिश करूँगा, मैं यहाँ पे खरीदने की कोशिश करूँगा। लेकिन एक चीज़ और ध्यान में रखना है, आ, जो प्रॉस की स्ट्रेटजी है वो क्या, उसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करनी है। वो बेचता है काल, मार्केट को अच्छे तरीके से नीचे लाता है फ्राइडे को, वनडे को कंटिन्यूस करता है और ट्यूसडे को वापस जो है रिवर्स करता है। तो आपको क्या करना है, इंट्राडे में पोजीशन कैरी नहीं करना। अगर गैप डाउन मिल जाता है तो 16,300 के आसपास जो है लेने की कोशिश करेंगे और प्रॉफिट बुक करेंगे सोलह हज़ार चार सौ पचास पाँच सौ तक। अब जो बीजेपी की जीत हुई है इस पे आप अपना मंथन करो, मैं आपको एक वीडियो बना के दिखाऊंगा जो मैं समझता हूं, जो मेरे को पॉलिटिक्स एनालिसिस करके कि क्या हो सकता है। क्योंकि आज मैं देख रहा था, अनिल सिंह भी बता रहा था टीवी में कि काफ़ी कुछ चेंज हो गया है, सरकार दोबारा आने के चांसेस हैं, 2024 का आगाज होता है, स्टेबल गवर्नमेंट होती है तो बड़े प्लेयर्स का जो है उसमें इंटरेस्ट रहता है। तो ये चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं इस, ताकि आप मार्केट की दिशा पकड़ सको, क्या ऊपर में ट्रैप तो नहीं होना, ये चीज़ से हम बच सकें। 300, 500, और अगर 550 के ऊपर निकलती है तो फिर वही 600, 650 तक जाने की कोशिश कर सकती है। तो कल के लिए रेंज नीचे की तरफ सोलह तीन सौ, ऊपर की तरफ सोलह छः सौ, ये रेंज रह सकती है। अब 600 के ऊपर जाएगी या नहीं जाएगी ये लाइव मार्केट पे डाटा का विषय है, तो लाइव मार्केट पे आपको डाटा पे नज़र रखनी चाहिए। इसके आसपास अगर गैप डाउन मिले बाय करेंगे, ऊपर में प्रॉफिट बुक करना नहीं भूलेंगे। अब banknifty चौंतीस पाँच सौ, चार सौ पचहत्तर, चौंतीस पाँच सौ। इंटरेस्टिंग है कि अभी भी सिस्टम में काफ़ी ज़्यादा जो है इंडेक्स, ये देखो दोस्तों, अगर इनको पता होता कि हमें मार्केट ऊपर लेके जानी है पैंतीस हज़ार, छत्तीस हज़ार, सैंतीस हज़ार banknifty लेके जानी है, तो यहाँ पे कॉल में प्रॉफिट बुक नहीं करते। तो मॉर्निंग में जो आपने देखा सेशन में बड़े प्लेयर्स ने जो कॉल काल लेके गए थे, ये सारा प्रॉफिट बुक किया ऊपर के रेट पे। आ, मतलब आप देखिए हज़ार हज़ार रुपया ऊपर इनका प्राइस होगा और बाद में इनका प्राइस नीचे आया है। और पुट में जब फॉल आया उसमें इन्होंने कहीं ना कहीं देखिए कोई ख़ास लॉस नहीं है। अगर आप यहाँ देखोगे एक दो सौ रुपया बंद हुई है, तीन सौ रुपया बंद हुई है, लेकिन यहाँ पे पैसा अच्छा बड़े प्लेयर्स को मिल गया। लेकिन अभी यहाँ पे मेरी अभी लग रहा है कि एक डिप बाकी है इनका। अब चौंतीस हज़ार पे बीस हज़ार कंट्रैक्ट, सत्रह हज़ार कंट्रैक्ट, ये सारी पुट जो है ये रिटेलर बेच के गया। इवन तैंतीस पाँच सौ पे भी four thousand five hundred thirty four contract है, लेकिन ये ज़्यादा नीचे हो जाएगा। यहाँ चौबीस सौ कंट्रैक्ट है। पहले तो चौंतीस हज़ार अगर हमें यहाँ पे मिलता है या तैंतीस आठ सौ, मतलब अगर गैप डाउन होता है, banknifty में एक चीज़ समझने वाली है, अगर गैप डाउन होता है तो जो कल का क्लोज है तैंतीस आठ सौ, तैंतीस नौ सौ, इसके आसपास अगर गैप डाउन मिल जाता है तो एक बार हम बाय करेंगे। पहले पंद्रह मिनट नहीं करेंगे कुछ भी, क्योंकि अगर गैप डाउन हुआ तो थोड़ा सा प्रेशर ये और देंगे और फिर उसके बाद जो है banknifty को ऊपर लाने की कोशिश करेंगे। और कहाँ तक ला सकते हैं आप यहाँ पे देखिए अठारह हज़ार कंट्रैक्ट है। दिक्कत यहाँ पे यही हो गई है कि ये देखो ये पुट बेची है अठारह हज़ार कंट्रैक्ट, ली बड़े प्लेयर्स ने है, बेची रिटेलर ने है। यहाँ पे भी पंद्रह हज़ार कंट्रैक्ट बेच के गया ये पैंतीस हज़ार की पुट को, राइट। और यहाँ पे कॉल भी बेच के गया छब्बीस हज़ार कंट्रैक्ट, तो छब्बीस हज़ार तो फिलहाल अभी पैंतीस हज़ार कंट्रैक्ट, पैंतीस हज़ार मुझे जो है रेजिस्टेंस लग रही है। चौंतीस पाँच सौ सपोर्ट का काम कर सकती है, बिल्कुल नहीं। इसी के आसपास हम बंद हुए हैं। ये पुट वो बेच के गए हैं, तो इसका मतलब बड़े प्लेयर्स ने पुट लिया है। अगर कोई भी सौ डेढ़ दो सौ पॉइंट का गैप अप मिल गया तो आपको सोल्ड आउट होता नजर आएगा। चौंतीस हज़ार, तैंतीस आठ सौ, तैंतीस आठ सौ एक बेस्ट लेवल है जहाँ पे अगर गैप डाउन मिले पहले पंद्रह मिनट में इस लेवल के आसपास तो बाय कर सकते हैं। टारगेट होगा चौंतीस तीन सौ, चौंतीस चार सौ, चौंतीस पाँच सौ।
फिर उसके बाद ये दोबारा सोल्ड आउट होगा। इसके ऊपर कहाँ तक निकल सकता है? इसके ऊपर मुझे संभावना लग रही है चौंतीस छः सौ, चौंतीस सात सौ। बाकी लाइव मार्केट पे डाटा पे नज़र रखिएगा, डाटा कैसे फर्दर फॉर्म होता है। बट एक बार के लिए ये सत्रह हज़ार, चौंतीस हज़ार, ये सत्रह हज़ार कंट्रैक्ट आज ही जुड़े हैं और रिटेलर ने पुट बेची है आज भी, नंबर भी बढ़ाया, बड़े प्लेयर खरीद के गए हैं। बड़े प्लेयर खरीदने का मतलब हमारे प्रास, क्योंकि एफ I I ने भी पुट बेची आज थोड़ा सा। चौंतीस हज़ार एक सपोर्ट का काम कर सकता है, ऊपर चौंतीस सात सौ, चौंतीस आठ सौ, ये लेवल ऊपर की तरफ आ सकते हैं अगर मार्केट ने यहाँ पे सपोर्ट लिया तो। और अगर यहाँ तैंतीस आठ सौ की तरफ लिया सपोर्ट, अगर यहाँ पे आ गई पहले पंद्रह मिनट में, फिर आपको ये कहीं ना कहीं चौंतीस तीन सौ, चौंतीस चार सौ तक ही आती हुई नजर आएगी। और banknifty वैसे भी एक चीज़ आज आपने अगर नोट की होगी तो ठीक है, नहीं की तो एक चीज़ समझिए, ऊपर के लेवल्स पे बैंक में जितने बैंक आज ऊपर के लेवल पे गए थे, चाहे कोटक को अठारह अठारह सौ प्लस था शायद, H D F C bank वो भी ऊपर था, लेकिन ऊपर से आज इनमें तेज मुनाफा वसूली हुई है। इसका मतलब प्रॉफिट बुकिंग हुआ है। आ, मतलब बैंक को ऊपर लेके जाया जाएगा, फिर उसको बेचा जाएगा, फिर लेके जाया जाएगा, फिर बेचा जाएगा। ये थोड़ा सा जो है बैंकिंग सेक्टर अभी ऐसे ही रहेगा जब तक कि आ, हमारा यूक्रेन, हमारा क्रूड और सबसे बड़ी यूएस का जो डाटा है, यूएस स्टेबल नहीं होता। अगर यूएस स्टेबल होगा तब आपको फ़ायदा मिलेगा, यूएस स्टेबल नहीं होगा तो यही पाँच पाँच सात सौ सौ हज़ार हज़ार पॉइंट के मूव आपको banknifty में देखने को मिलेंगे। कहाँ पे पिक करते हो वो इंपॉर्टेंट है, और उससे भी बड़ी बात है banknifty में फ्यूचर में अनवाइंडिंग पे नज़र रखो। अगर अनवाइंडिंग मिलेगी आठ दस पंद्रह परसेंट की, तब जाके थोड़े से मार्केट ऊपर की तरफ जाएंगे, अदरवाइज अनवाइंडिंग नहीं मिली तो यही कुछ आप जो है वायलेट मूव दोनों तरफ देखते रहोगे। इसी के साथ दोस्तों ये वीडियो मैं यहीं ख़त्म करने की इजाज़त चाहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि इस एनालिसिस के बेसिस पे कल आपको ट्रेड लेने में सहायता मिले और आप ढेर सारा प्रॉफिट घर लेके जाओ। मेरे वह दोस्त जो किसी भी डिस्काउंट ब्रोकर के साथ अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया, लिंक को क्लिक करके आप अकाउंट ओपन कर सकते हो। वीडियो करता हूँ ख़त्म। नमस्कार, जय हिंद।